हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं इतने आसान से झटपट सी बनने वाली पराठे की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे कोई भी बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। जितना बनाना आसान उतने ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट, साथ ही साथ हेल्दी भी। तो फ्रेंड्स, मैं इस पराठे को घुगनी के साथ सर्व की हूँ। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है घुगनी के साथ खाने में। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे इस पराठे को बनाने के लिए एक लौकी ले ली हूँ। तो ये लौकी ना बहुत ही छोटे हैं, तो ज़्यादा बड़े लौकी मत लीजिएगा, तो उसमें दाने वगैरह हो जाते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते हैं बनाने में। थोड़े तो थोड़े से छोटे साइज़ का लौकी लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं ना लौकी को पहले फ्रेश करके धो ली, उसके बाद उसके छिलके को हटा ली, उसके बाद मैं फिर से उसे धो ली। तो फ्रेंड्स, मैं लौकी को दो भागों में कट कर ली हूँ और ग्रेटर ले ली और ग्रेटर में ना एक एक करके लौकी को मैं कद्दूकस करके रेडी कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं अब ले ली हूँ एक कॉटन का कपड़ा और जो लौकी को मैंने कद्दूकस करके रखी थी ना, तो मैं उस लौकी को उस कॉटन के कपड़े में डाल दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, और लौकी में जितने सारे एक्स्ट्रे वो पानी वगैरह हैं यानी जूस, तो मैं उसे निचोड़ लेती हूँ। तो फ्रेंड, यकीन मानिए, अगर आप मेरे इस तरीके से एक बार लौकी की पराठे को बना के खा लेंगे ना, तो आपको दोबारा बनाने का मन करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं ना लौकी को जो कद्दूकस करके रखे थे उसे कॉटन के कपड़े में थोड़ी देर बांधे हुए ही छोड़ दूँगी। तब तक मैं इधर आटे की डो लगा लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे 300 ग्राम के इतना आटे ले ली हूँ। उसके बाद मैं उसमें डाल दी एक चम्मच जमाइन मंगरेला,
आधी छोटी चम्मच नमक डाल दी, दो चम्मच मैं इसमें तेल डाल दी और अब मैं इसे गूँथ के रेडी कर लूँगी।
तो फ्रेंड्स, जैसे हम लोग नॉर्मल रोटी या पराठे के लिए डो लगाते हैं, बिल्कुल उसी टाइप का इसका डो लगाना है। तो फ्रेंड्स, आप इस पराठे को लंच, डिनर या फिर ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप लौकी को खाते खाते बोर हो गए हो तो ज़रूर एक बार इस पराठे को ट्राई कीजिएगा। अगर पराठे टेस्टी, यमी, लाजवाब लगे तो एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, कद्दूकस की हुई लौकी को बांधे थे तो मैं उसे एक बर्तन में निकाल ली हूँ। तो अब मैं इसमें डालने वाली हूँ दो चम्मच की इतना छेने। तो है तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ना आलू के पहले से बॉईल करके रखी थी, तो मैं इसमें दो से तीन आलू को हाथों से मैश करके इसमें डाल दिए। लहसुन और हरी मिर्च का मैं इसमें पेस्ट डाल दी एक चम्मच की इतना। एक चम्मच डाल दी मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच काली मिर्च जीरे के पाउडर डाल दिए, एक चम्मच मैं इसमें डाल दी कश्मीरी मेथी के पत्ते और आधी छोटी चम्मच मैं इसमें नमक डाल दी और इसे मैं हल्की हल्की हाथों से मिला के रेडी कर ली हूँ।
तो फ्रेंड्स, जो मैंने डो लगा के रखे थे तो मैं उसे चेक कर लेती हूँ। ये देखिए, तो हाथों से ना मैं थोड़ी देर मसल ली। उसके बाद अब मैं इसके मीडियम साइज़ की लोई काट ली। तो अब मैं चकली ले ली हूँ और अब मैं इस पर पराठे बेलूँगी। तो सबसे पहले जो मैंने लोई काटी थी उसका एक बॉल्स बना लिए और ये देखिए अंगूठी की मदद से मैं इसमें कटोरी का शेप दे दी हूँ। ये देखिए, और जो मैंने लौकी की स्टफिंग बनाई थी तो उसके बीच में मैं डाल दूँगी और अंगूठी से इसे दबाते हुए, ये देखिए फ्रेंड्स, और किनारे को ऐसे पकड़ पकड़ के उठाते हुए इसे बंद कर लेनी है। ये देखिए, और फिर से मैं इसे हाथों में राउंड शेप में घुमा ली। और उसके बाद जो आटे के सूखे रखे थे तो मैं उसे आटे के सूखे लगा ली और अब मैं पराठे बेलूँगी। तो फ्रेंड्स, जब भी पराठे बेलें तो हल्के हल्के हाथों से बेलें। ये पराठे ना बच्चे बड़े सभी को बेहद पसंद आते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो मैंने बनाई तो अच्छी लगी तो सोची क्यों ना अपना फैमिली से भी शेयर कर दूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं पराठे को बेल के रेडी कर ली हूँ। तो मैंने यहाँ पे गैस को ऑन कर ली और तवे को रख दी। तो गैस की फ्लेम को मैं मीडियम में रखी हूँ और तवे अच्छे से गर्म हो गए तो मैं उसमें पराठे रख दिए और पराठे ना एक साइड सेक गए तो मैं उसे पलट ली। तो अब मैं इसे अच्छी तरह से उलट पलट के सेक के रेडी कर ली हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं पराठे में तेल लगा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी मैं गैस के फ्लेम को मीडियम में ही रखी हूँ और मीडियम फ्लेम में ही पराठे को उलट पुलट के गोल्डन ब्राउन होने तक पकाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, पराठे का कलर कितना बढ़िया आया है ना। तो है ना Lauki ka paratha बनाना बिल्कुल भी आसान। तो अब मैं इसी तरीके से ना सारे पराठे को बना के रेडी कर ली हूँ। तो मैं एक थाली ले ली और थाली में अब पराठे को सर्व कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये झारखंड के फेमस घुगनी है। इसके साथ सिंपल पराठे, पूड़िया कुछ भी खा लें, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मैं इसी के साथ आज इसे सर्व की हूँ। थोड़ी सी मैं प्याज कट करके डाल दी। और ये देखिए फ्रेंड्स, पराठे कितनी ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम बनी हुई है ना। तो मैं इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ, अंदर तक ना बहुत ही बढ़िया से पक के रेडी हुई ये देखिए। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर मेरे इस तरीके से इस Lauki ke parathe को बना के खाइएगा
और अपने फैमिली वाले को भी खिलाइएगा। So bye bye.